Hello everyone, welcome to my YouTube channel. तो आज के इस वीडियो में हम class nine maths chapter two polynomials की एक्सरसाइज 2.5 का क्वेश्चन फर्स्ट करने जा रहे हैं। एक्चुअली हम इसका 2.4 एक्सरसाइज से कंप्लीट कर चुके हैं और उसके बीच इसमें कुछ आइडेंटिटीज़ आती है। क्या आती है? आइडेंटिटी। इस चैप्टर में सबसे मेन होती है आइडेंटिटी, लेकिन हम आइडेंटिटीज़ को अलग से नहीं सीखेंगे। जब हम एक एक क्वेश्चन करेंगे ना तो हम उसी में ही आइडेंटिटी को सीख लेंगे। जैसे अब इस क्वेश्चन में हमें आइडेंटिटीज़ ही करनी है, तो जैसे इस क्वेश्चन के लिए जो हमारी कुछ आइडेंटिटी है वो हमें आपको क्वेश्चन के जो पार्ट्स हैं ना उन्हीं से ही एक्सप्लेन करूँगी, वो बेटर भी रहेगा एक्सप्लेन करना। जैसे फर्स्ट पार्ट इसमें है क्वेश्चन फर्स्ट का, हमें आइडेंटिटी से ही इसको सॉल्व करना है, आइडेंटिटी से ही इन्हें मल्टीप्लाई करना है। X plus four multiply x plus ten, तो ब्रैकेट है तो ऑब्वियसली मल्टीप्लाई होगा। X plus four multiply x plus ten. अब देखो इसमें करना क्या है। अब आपको पता है यहाँ पे जो ये पहला टर्म है दोनों ब्रैकेट का वो सेम है, तो आप इन दोनों को क्या करोगे, मल्टीप्लाई करोगे ऑब्वियसली। तो मल्टीप्लाई करके हम इसकी आइडेंटिटी बना रहे हैं फ़िलहाल। ये क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर हो जाएगा। ये टर्म अलग है, ये अलग है, तो ये एक्स प्लस ए हुआ, ये एक्स प्लस बी हुई, ये इसे ए नेम देंगे, इसे बी देंगे, अलग अलग टर्म है ना। तो प्लस में क्या करेंगे, इन दोनों की भी, इन दोनों को ऐड कर लेंगे पहले, फिर इकट्ठा इनकी मल्टीप्लाई कर लेंगे। देखो पहले क्या करते हैं हम, ब्रैकेट कैसे सॉल्व करते हैं, एक्स की मल्टीप्लाई पहले एक्स प्लस टेन से करते हैं, फिर एक्स की मल्टीप्लाई, फिर फोर की मल्टीप्लाई एक्स प्लस टेन से करते हैं ना। तो हम इसमें एक ही सिंपल वर्क कर लेते हैं कि फोर और टेन को पहले क्या करेंगे, हम दोनों को ऐड करेंगे और फिर दोनों को इकट्ठा किससे मल्टीप्लाई करेंगे, एक्स से करेंगे। ऐड करके एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे और फिर इन दोनों की आपस में मल्टीप्लाई कर देंगे। फिर इन दोनों की यहाँ पे ए और बी लिखते हैं, अभी हम फिलहाल आइडेंटिटी बना रहे हैं। फिर इन दोनों की आपस में मल्टीप्लाई कर देंगे। पहले तो जब भी हमारे पास ऐसा कोई ब्रैकेट आए जिसमें पहले डिजिट सेम हो, एक्स है, तो उसका तो स्क्वायर करेंगे। पहली इस ब्रैकेट की पहली डिजिट अलग हो, दूसरे की दूसरी अलग हो, तो उन दोनों को क्या कर देंगे, ऐड करके एक्स से मल्टी पहली डिजिट से मल्टीप्लाई कर देंगे, फिर उन दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे उन दोनों टर्म्स को। लेकिन ध्यान क्या रखना है कि साइन हमेशा प्लस का यूज़ होगा, चाहे वो प्लस हो या माइनस हो, ये चीज़ हमें ध्यान रखनी है, ठीक है। तो ये बन जाती है हमारी एक आइडेंटिटी। ये हमारी एक आइडेंटिटी है, आप बस ये समझ लो ये एक आइडेंटिटी है। एक्स स्क्वायर आइडेंटिटी क्या है, अगर हमारा कोई भी कॉलम ऐसे आता है x plus a x plus b, तो उसमें हम आइडेंटिटी यूज़ करते हैं x square plus a plus b x plus a into b. Identity का मतलब ऐसे उसको एक्सपैंड करके ओपन करते हैं। तो अब हमारे पास ये ब्रैकेट्स दो दिए हैं, तो इन्हें मल्टीप्लाई कैसे करेंगे, अब हम देखेंगे हमारी आइडेंटिटी से मैच कर रहे हैं तो हम इसके अकॉर्डिंग इसे पुट करेंगे।
एक्स तो एक्स स्क्वायर ही रहेगा, a four plus ten multiply x plus four into ten, तो ये क्या हो जाएगा x square plus forty x plus forty. ये आ गया हमारा आंसर। और अगर अब आप इसे मिडल स्प्लिट से सॉल्व करोगे ना तो आपको यही दो ब्रैकेट मिलेंगे। तो आइडेंटिटी से इनकी मल्टीप्लाई ऐसे करते हैं, आपको ये चीज़ पता होनी चाहिए आगे फ्यूचर के लिए कि जब भी आइडेंटिटीज़ दी गई हो तो मतलब अगर किसी भी क्वेश्चन में आइडेंटिटी लग रही हो तो उसको कैसे ओपन करते हैं। तो हमने एक आइडेंटिटी ली और उससे ही उसे ओपन कर लिया ईजिली, है ना। आइडेंटिटीज़ हमें सारी लर्न होनी चाहिए। अप्रॉक्स कुछ हमारी बुक में एट टेन आइडेंटिटीज़ हैं, तो ये सब हमें लर्न होनी चाहिए। उसकी जो आ, सारी आइडेंटिटीज़ की जो फ़ोटो है मैं आपको कम्युनिटी पोस्ट पे पोस्ट कर दूँगी, जिससे आप एक बार सारी आइडेंटिटीज़ पे एक लुक ले सकें, ठीक है। तो अब देखते हैं इसका क्वेश्चन बी पार्ट, क्या पता उसमें कोई और आइडेंटिटी लग रही हो। X plus eight x minus ten. अब देखने वाली बात यह है, इसमें एक प्लस है, इसमें एक माइनस है, लेकिन इसका पहला टर्म तो सेम है, दूसरे टर्म अलग है, वही सेम कंडीशन है, दूसरे टर्म अलग ही है। तो क्या करेंगे, एक्स स्क्वायर होएगा प्लस ए प्लस बी ही होगा, ए और बी को ऐड ही किया जाएगा, फिर एक्स से मल्टीप्लाई किया जाएगा, साइन माइनस का वो कुछ हो, ये आपको बताया था, आइडेंटिटी वैसी ही रहेगी, और मल्टीप्लाई करा जाएगा ए और बी को। अब एक्स स्क्वायर तो एक्स स्क्वायर ही रहेगा, आइडेंटिटी वही रहेगी अगर ऐसा सिचुएशन है कि पहला टर्म सेम है, दोनों ब्रैकेट में है और पहले टर्म सेम है, और अगर एक प्लस माइनस है लेकिन पहली टर्म इनकी पहली पहले टर्म सेम है, पहले पहले नंबर सेम है, दूसरे दूसरे नंबर चेंज है, तो आइडेंटिटी सेम ही रहेगी। अगर नंबर चेंज हो रहे हैं इनके प्लस माइनस से फ़र्क नहीं पड़ता। अगर बिल्कुल ब्रैकेट दोनों सेम हो तो अलग आइडेंटिटी होती है, ब्रैकेट दोनों अलग है तो आइडेंटिटी यही रहेगी। तो ए और बी को ऐड करो, एट प्लस माइनस टेन, तो ये क्या हो जाएगा, प्लस माइनस ब्रैकेट में आएगा तो ये सीधा माइनस ही हो जाएगा, तो इसे सीधा माइनस लगा दो, x plus eight multiply minus ten, x square plus eight minus ten कितना हो जाएगा, माइनस टू और plus minus minus two x और ये हो जाएगा माइनस एट्टी। तो इसका आंसर क्या आ गया, x square minus two x minus eighty. तो इसका हमारा ये वाला आइडेंटिटी ओपन करके आ गया। स्प्लिटिंग द मिडिल टर्म से करके देखोगे तो आंसर यही आएगा। तो इसका मतलब ये वाली भी आइडेंटिटी इसी में लग गई, सॉल्व हो गया। तो अब देखते हैं इसका C part, that says three x plus four three x minus five, three x plus four three x minus five, ये भी बिल्कुल सेम है, आइडेंटिटी वही लगेगी, सेम चीज़ दे रखी है। क्या आइडेंटिटी लगेगी, आइडेंटिटी ये लगेगी x square plus a plus b x Plus a into b, x square three x square plus x तो यही है ना पहला टर्म, फोर की मल्टीप्लाई फोर में माइनस फाइव ऐड करेंगे तो फोर प्लस माइनस फाइव करेंगे तो ब्रैकेट खोल के फोर माइनस फाइव हो जाएगा, तो इसे डायरेक्टली लिख दो four minus five x plus four multiply minus five, three x square four minus five minus one होगा, प्लस माइनस माइनस हो जाएगा माइनस एक्स और ये होएगा माइनस ट्वेंटी। तो इसका आंसर आ गया three x square minus x minus twenty. तो ये हमारे थ्री पार्ट सॉल्व हो गए। अब देखते हैं डी पार्ट जो कि एक अलग ही अंदाज में आ रहा है, अलग ही आइडेंटिटी लेकर। तो इसका जो डी पार्ट है वो क्या कह रहा है बता दे भाई, क्या कह रहा है। ये कह रहा है y square plus three upon two y square minus three upon two. अब देखो इसमें एक पॉइंट है, ब्रैकेट दोनों सेम है, सिर्फ प्लस माइनस का फ़र्क है, ब्रैकेट के दोनों नंबर सेम है। तो इसके लिए हमारी एक अलग आइडेंटिटी आती है। जब ब्रैकेट दोनों सेम होते हैं और एक प्लस में होता है और एक माइनस में होता है तो हम क्या करते हैं, इनमें से पहला एक नंबर लेते हैं और दूसरा नंबर लेते हैं। जैसे पहला नंबर ए वाले ए लिया और बी लिया, क्या करेंगे, ये ए है ये बी है, दोनों नंबर सेम है तो दोनों को ए बी कहेंगे। ए का स्क्वायर करते हैं और बीच में माइनस का साइन लगा के बी का स्क्वायर कर देते हैं, क्योंकि प्लस माइनस जब मल्टीप्लाई करते हैं क्या हो जाते हैं, माइनस हो जाते हैं। तो ए स्क्वायर में से बी स्क्वायर माइनस कर देते हैं। इन्हें डबल ही तो करेंगे, इनकी मल्टीप्लाई करने के लिए इन्हें डबल ही तो करेंगे, इससे इससे मल्टीप्लाई करेंगे, सेम सेम नंबर ही तो है। जब इसकी मल्टीप्लाई इससे करेंगे इसका स्क्वायर ही तो होगा, इसकी मल्टीप्लाई इससे करूँगी तो इसका स्क्वायर ही तो होगा, और प्लस की मल्टीप्लाई माइनस से करूँगी तो माइनस हो जाएगा। लेकिन उसको एक शॉर्ट टर्म में कह दिया a square minus b square. किसकी आइडेंटिटी है ये, जब सिचुएशन होती है ए, ए प्लस बी और a minus b, number same होते हैं, बस प्लस माइनस का साइन चेंज होता है। तो इस सिचुएशन में हमारी आइडेंटिटी बनती है a square minus b square. जैसे कि अब हमारा ये टर्म है वाई स्क्वायर, तो इसका और एक स्क्वायर हो जाएगा होल स्क्वायर, और बीच में आएगा माइनस का साइन और थ्री अपॉइंट टू का हो जाएगा स्क्वायर। वाई का स्क्वायर मतलब टू इंटू टू क्या हो जाएगा, वाई की पावर फोर, और थ्री का स्क्वायर होता है हमारा नाइन और टू का स्क्वायर होता है फोर, बीच में है माइनस का साइन, तो ये हो गया हमारा मल्टीप्लाई और ये आ गया हमारा answer y raise to power four minus nine upon four. ये आ गया हमारे इस आइडेंटिटी को सॉल्व करके, मतलब इन्हें मल्टीप्लाई करके हमारा आंसर है ना। ईजी आइडेंटिटी से सॉल्व करने में बहुत मज़ा आता है। आई होप आपको भी आ रहा हो। अभी ना एक्चुअली इन्हीं आइडेंटिटीज़ का यूज़ था, एक दो आइडेंटिटीज़ का, इसलिए मैंने आपको ज़्यादा बताई नहीं, जिससे आप कंफ्यूज भी ना हो, क्योंकि ज़्यादा आइडेंटिटीज सीखने से ना बहुत कन्फ्यूज़न हो जाती है किसमें कौन सी यूज़ करनी है, किसमें कौन सी यूज़ करनी है। तो जैसे जैसे हमारी एक एक आइडेंटिटी आएगी हम उसे हर एक वीडियो में देखते रहेंगे, तो आपके लिए सभी वीडियोज़ को देखना बहुत ज़रूरी है।
अब ई पार्ट कहता है three minus two x three plus two x, फिर से ब्रैकेट सेम, बस माइनस प्लस का फ़र्क है, तो आइडेंटिटी लगेगी हमारी a square minus b square, क्योंकि दोनों नंबर सेम है ब्रैकेट के, सिर्फ प्लस और माइनस का फ़र्क है। तो ये हो जाएगा three square minus two x square, three का स्क्वायर नाइन होता है, टू का स्क्वायर फोर होता है और एक्स का स्क्वायर एक्स ही होता है, मतलब एक्स का स्क्वायर एक्स स्क्वायर ही रहेगा। तो ये आंसर आ जाएगा nine minus four x square. बहुत ईजी है ना, मेरे से तो बहुत ईजीली और जल्दी जल्दी हो गया। आप बताओ आप में से कितनी जल्दी सॉल्व करा। और अभी भी आपको इसमें कोई कन्फ्यूज़न आ रही है ना आइडेंटिटी को सॉल्व करने में, तो मुझे फटाफट कमेंट करके पूछो। Don't shy, just ask me in the comment box. और अगर स्टिल आपको कोई कन्फ्यूज़न नहीं है तो भी मुझे कमेंट करके बताओ। और वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। ऐसी मोर वीडियोस के लिए ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you, see you soon in the next video.